नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक में ED की इन दिनों भारी फ़जीहत हो रही है। जमकर ED को फटकार पड़ रही है, फिर चाहे वो मनीष सिसोदिया का केस हो या फिर एम थ्री एम के बंसल बंधु का केस हो। लेकिन आज जो मामला हम बताने जा रहे हैं, यहां ED को फटकार तो लगी ही लगी है, लेकिन दूसरी तरफ ऐसा पहली बार हुआ है कि दो जजों की बेंच ने, डिवीजन बेंच ने एकल न्यायाधीश को नसीहत दे डाली है। पूरा मामला बेहद दिलचस्प है। इस मामले में हम कुछ क्लैरिफिकेशन भी आपके सामने करेंगे, लेकिन खबर की शुरुआत पहले कर देते हैं। दरअसल calcutta highcourt में अभिषेक बनर्जी ने एकल न्यायाधीश justice amrita sinha के आदेश को चुनौती देते हुए याचिका डाली थी और उस डिवीजन बेंच में जो जज साहब थे उन्होंने न सिर्फ एकल न्यायाधीश अमृता सिन्हा को नसीहत दे डाली है, दूसरी तरफ ED को भी कह दिया है जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि कोई भी कार्रवाई करने से पहले आप उन आरोपी को बाकायदा बताएंगे, नोटिस देंगे, जानकारी देंगे और उनसे समय भी लेंगे। अब इस संबंध में पूरी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं। यहां जो मैं क्लैरिफिकेशन की बात कर रहा था वो भी मैं बता दूं। हमने आपको इस संबंध में एक और रिपोर्ट दिखाई थी कि कैसे एकल न्यायाधीश अभिषेक बनर्जी और ED वाले मामले में एक बड़ा आदेश देते हुए वो कह रही थी अमृता सिन्हा कि ED के इस असिस्टेंट डायरेक्टर को तुरंत इस केस से हटा दीजिए, क्योंकि इनके जवाब से हम संतुष्ट नहीं हैं, ये पूरी तैयारी करके नहीं आए हैं, क्योंकि उनके जवाब में उन्हें कुछ कमी नजर आ रही थी। अब उस वक्त तक तो यही लग रहा था कि वो बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से इस मामले में वो चाहते हैं कि जांच हो और ED के अफसर सही से काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन यहां यह आरोप justice amrita sinha पर लगा है कि वो एकदम से अभियोजक के तरह व्यवहार कर रही हैं, उनके पक्ष से बैटिंग करने लगी हैं। उनका कहना यह था, जो अभिषेक बनर्जी दिल्ली में प्रदर्शन करने गए हुए थे टीएमसी की तरफ से, कि किसी भी सूरत में अभिषेक बनर्जी से 3 अक्टूबर को ही पूछताछ करना है, अगर ऐसा नहीं कर पाते हैं तो ED के अफसर पर ही कार्रवाई की बात कही गई थी। इतना ही नहीं, और उन्हें कहा गया था उस केंद्रीय जांच एजेंसी ED को कि आप कोई भी कार्रवाई करने के लिए स्वतंत्र हैं। अब बताइए कि एक जस्टिस महोदया किस तरीके से बेताब थी कि अभिषेक बनर्जी को किसी भी सूरत में पकड़ लिया जाए।
इससे यह अंदेशा होने लगा कि जिस ED अफसर को हटाया गया है वो अभिषेक बनर्जी को शायद फ्रेम कर पाने में अपनी महती भूमिका नहीं निभा पा रहे होंगे, क्योंकि उन्हें ढंग का कुछ मिल नहीं रहा होगा। और शायद इसी बात का गुस्सा होगा कि वो जो ED अफसर थे, असिस्टेंट डायरेक्टर, उन्हें उस केस से हटा दिया गया, उन्हें तो बंगाल से भी बाहर करने का आदेश दिया गया था। खैर, अब आइए वर्तमान मुद्दे पर। यहां बेहद दिलचस्प है क्या हुआ कोर्ट रूम में। बताया जा रहा है, हेडलाइन में लाइव लॉ ने लिखा है, भर्ती घोटाला, जो टीचर वाला भर्ती घोटाला बंगाल का है, उसी में अभिषेक बनर्जी को आरोपी बनाया गया है। कलकत्ता हाईकोर्ट ने ED से सांसद अभिषेक बनर्जी को तलब करने से पहले उनके द्वारा जमा किए गए दस्तावेजों की जांच करने को कहा कि आप जिस दस्तावेज की मांग अभिषेक बनर्जी से कर रहे हैं वो दस्तावेज उनसे ले लीजिए, उनकी जांच कीजिए, फिर अगर आपको जरूरत लगती है कि नहीं नोटिस भेजना है, समन करना है, तो उन्हें पर्याप्त समय रहते सूचित कीजिए, उन्हें वक्त दीजिए ताकि वो पेश हो सकें। ऐसा कुछ कहा गया। जरा रिपोर्ट में देखिए, कलकत्ता हाईकोर्ट ने पश्चिम बंगाल में बहुस्तरीय भर्ती घोटाले की जांच कर रहे प्रवर्तन निदेशालय को निर्देश दिया कि वह पहले आरोपी सांसद अभिषेक बनर्जी द्वारा प्रस्तुत दस्तावेजों की जांच करें और फिर यदि आवश्यक हो तो उपस्थिति होने के लिए 48 घंटे का समय देना होगा। एकदम क्लियर मैसेज था। इतना ही नहीं, उन्होंने जो एकल न्यायाधीश अमृता सिन्हा को मैसेज दिया है वो जानना जरूरी है। और इससे यह लगता है कि पहली बार ED के मामले पर जजों और जजों में टकराव की स्थिति देखने को मिलने लगी है। यहां लिखा गया है कि न्यायालय ने आगे यह स्पष्ट किया कि जांच जल्द से जल्द और कानून के अनुसार पूरी की जाए और भर्ती घोटाले के मामले में एकल न्यायाधीश को यह सुनिश्चित करने का भी निर्देश दिया कि किसी भी व्यक्ति के खिलाफ कोई प्रतिकूल टिप्पणी न की जाए जिसके खिलाफ जांच की गई है। इससे उनके अधिकारों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना होगी। यहां पर जो डिवीजन बेंच का आदेश आया, जो सलाह दी गई, वो गौर करने वाली बात है कि एक सांसद पर आपने आरोप तो लगा दिए, केस लंबा खींचा जा रहा है और ऐसे में अभिषेक बनर्जी को नोटिस पे नोटिस भेजा जाना, फिर कोर्ट रूम में जाकर बनर्जी पर गंभीर टिप्पणी करते रहना, उन्हें इस तरीके से बेताब होकर पकड़वाने का आदेश देना, इस कदर बेताबी में बड़ी बड़ी टिप्पणी कर देना, वो सब कहीं ना कहीं बेहद गंभीर विषय बनता जा रहा है, किसी मंसूबे की ओर इशारा करता है। तो कोई भी खराब टिप्पणी अगर किसी सांसद के प्रति होती है तो उनके जनाधार का भी नुकसान होता है, क्योंकि जब तक वो आरोपी हैं तब तक तो उनके पास यह पूरा अधिकार है कि वो अपने आत्मसम्मान की रक्षा करें, अपने छवि का नुकसान ना हो इस बात का ध्यान रखें, और इसके लिए कोई भी उनकी छवि को नुकसान पहुंचाएगा तो वो अनुचित है, अन्यायपूर्ण है।
दरअसल डिवीजन बेंच में जो मामले की सुनवाई कर रहे थे जस्टिस soumen sen और justice uday kumar, उनकी खंडपीठ ने जो कहा है जरा देखिए। निष्कर्ष निकालने से पहले हम यह देखना चाहते हैं कि मामले को आगे बढ़ाते समय एकल न्यायाधीश इस बात को ध्यान में रखेंगे कि जांच की निगरानी करते समय किसी भी ऐसे व्यक्ति के खिलाफ कोई प्रतिकूल टिप्पणी नहीं की जाएगी जिसके खिलाफ जांच लंबित है, क्योंकि ऐसा होने की संभावना है जांच के निष्कर्ष पर अंततः कोई कार्यवाही शुरू होने की स्थिति में उनके अधिकारों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। निश्चित तौर पर वो आरोपी हैं, वो दोषी नहीं सिद्ध हो गए, तो ऐसे में आप उनके बारे में कुछ भी गलत बयानी करें और आगे चलकर यह केस पलट जाए, अभिषेक बनर्जी अगर पाक साफ निकल जाए तो फिर उनके छवि के नुकसान की भरपाई कौन करेगा? और जज साहिबा जिस तरीके से टिप्पणी कर रही थी, उस टिप्पणी का क्या? और यहां पर बता भी दिया गया है ये टिप्पणियां justice amrita sinha के एकल न्यायाधीश के आदेश के खिलाफ बनर्जी द्वारा दायर याचिका में आई, जिसमें ED के सहायक निदेशक को यह देखने के बाद जांच से हटा दिया गया था कि अदालत द्वारा तलब की गई बनर्जी की संपत्ति की सूची स्पष्ट रूप से अपर्याप्त है, यानी कि उन्हें वो पसंद नहीं आई थी कि ED के अफसर ने किस तरीके से कार्रवाई की है। उस अफसर को हटाया गया था। उस वक्त तो हमें लगा कि justice amrita sinha ED के अफसर को हटा रही हैं, मतलब साफ है कि ED के अफसर ढंग से कार्रवाई नहीं कर रहे। लेकिन यहां यह लग रहा है कि ED के अफसर अगर अभिषेक बनर्जी को फ्रेम करने में कोई कमी कर देते हैं तो कार्रवाई हो रही है ED के अफसर पर कि ED को कुछ मिल नहीं पा रहा ढंग का अभिषेक बनर्जी पर दोष सिद्ध कर देने के लिए। अब यहां से आगे आइए, मामला बेहद दिलचस्प है। अभिषेक बनर्जी के वकील ने कोर्ट रूम में क्या कहा? बनर्जी के वकील ने प्रस्तुत किया कि एकल न्यायाधीश के समक्ष मुकदमे ने मीडिया ट्रायल का चरित्र ग्रहण कर लिया है और मुकदमे की निगरानी करने की अपनी क्षमता में न्यायालय ने वास्तव में जांच के तरीके में हस्तक्षेप करके अभियोजक की भूमिका निभाई है। अब जरा सोचिए कि आरोप सीधे तौर पर एकल न्यायाधीश अमृता सिन्हा पर ही लगा दिया गया है कि वो जिस तरीके से इस केस को ट्रीट कर रही हैं, लग रहा है कि ED से ज्यादा वो बेकरार हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि वो जांच एजेंसी के अभियोजक के तौर पर काम करने लगे हैं। यह उचित नहीं है। जांच एजेंसी को अपना काम करने दीजिए, उन्हें कुछ मिलेगा तभी तो वो आगे आएंगे ना। नहीं मिल रहा है तो भी उनको आप दबाव बना रहे हैं, खोज के क्यों नहीं ला रहे हो, उन्हें पकड़ क्यों नहीं रहे हो, दिल्ली चल कैसे गए? ये सारे मामले बेहद अजीबोगरीब लगता है। यहां पर वकील साहब के एक और पॉइंट को आप ध्यान से सुनिए, क्या ऐसा होना चाहिए था? बताया गया है कि वकील ने तर्क दिया कि अभियुक्तों की संपत्ति के संबंध में गोपनीय सामग्री को न्यायाधीश ने लाइव स्ट्रीम पर पढ़ा और बनर्जी के नुकसान के लिए इसे सार्वजनिक कर दिया।
दलीलें सुनने के बाद अब कोर्ट रूम में जज साहबों की क्या टिप्पणी थी, जरा देखिए। दलीलें सुनने के बाद कोर्ट ने कहा कि घोटाले की भयावहता अथाह है, निष्पक्ष जांच ही सिस्टम में भरोसा बहाल कर सकती है। इसके अलावा सभी को यह सुनिश्चित करने का प्रयास करना चाहिए कि दोषियों को सजा दी जाए और भ्रष्टाचारियों को दंडित किया जाए। ये वहां से टिप्पणी आ गई। अब इस मामले में एक और महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको देते हैं। प्रभात खबर पर रिपोर्ट छपी है कि अभिषेक बनर्जी ने तो एकल न्यायाधीश अमृता सिन्हा के आदेश को चुनौती दी थी और उसमें जो भी आरोप अभी तक आपने देखा है, एक आरोप और देख लीजिए। यहां क्या कहा गया है। यहां पर प्रभात खबर ने लिखा है कि अभिषेक के वकील ने कहा कि उनके मुवक्किल का उस मामले से सीधा संबंध नहीं है जिसमें जस्टिस सिन्हा ने ED को कार्रवाई करने का निर्देश दिया है, लेकिन जज के आदेश का सीधा असर अभिषेक के अधिकारों और हितों पर पड़ रहा है। उन्होंने आगे कहा कि जज जांच एजेंसी की जांच प्रक्रिया को नियंत्रित कर रहे हैं। उन्होंने विशेष रूप से ED से अभिषेक और उनके परिवार के सदस्यों के खिलाफ कार्रवाई करने को कहा है। इतना ही नहीं, उन्होंने कार्रवाई न करने पर संबंधित अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई करने की धमकी दी। दावा है कि जस्टिस सिन्हा इस तरह से डर का माहौल पैदा कर रही हैं, यानी कि जस्टिस सिन्हा की भूमिका यहां संदेह में आ गई है। हमें किसी न्यायाधीश पर सवाल खड़े करने का हक तो नहीं है, लेकिन जब डिवीजन बेंच से उस जज साहिबा को निर्देश पड़ रहा है तब तो कुछ शब्द तो बोले ही जा सकते हैं, लिहाजा यहां पर टिप्पणी की जा रही है। तो कुल मिलाकर आपने देखा ED की फजीहत तो हो ही रही है लगातार, लेकिन इस बीच में यह खबर भी बेहद दिलचस्प है कि डिवीजन बेंच ने अब एकल न्यायाधीश को भी इस मामले में बड़ी सलाह दे दी है कि आप टिप्पणी आनन फानन में ना करें, आप इस तरीके से कोई मैसेज नहीं दें जहां पर निष्पक्षता का हनन होता हो। और यहां ऐसा ही प्रतीत हो रहा था कि वो बहुत बेकरार थी कि कितनी जल्दी अभिषेक बनर्जी को गिरफ्तार कर लिया जाए, उन्हें कड़ी से कड़ी सजा मिल जाए, भले ही ED इस मामले में ढंग से कुछ कर पाई हो या ना कर पाई हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।